नमस्कार मैं मिजिक लवर्स शिंगिंग सितार टुटोरेल में आपका सौगत है इस सीरिज में हमने कहीं गाने आपकी साथ शेयर किये हैं जिसको बज़ाने की हिसाब से हमने आपकी साहेता करने की कोशिश की है और यह भी बताया गया है कि और 99.99 भी बोल सकते हैं अभी percentage की बात चुड़ो music है कोई statistics तो नहीं फिर भी बहुत से गाने या almost all songs are set to either division of four or division of three मतब one two three four one two three four या one two three one two three इसमे ही होते हैं बहुत कम गाने हैं जो अलग ताल में होते हैं जैसे कि classical music का जपताल हो या एक ताल हो या रुपक ताल हो जपताल जैसे के दिल हम एक ताल की बात करेंगे फिर कभी रुपक और फिर जपताल की भी बात करेंगे तो यह समझना चाहिए कि ताल is like a shape like triangular square rectangle है ना वह हिसाब से तो दस मात्रा है मतब इसको तो दस side और दस angles है ऐसा गर shape है तो उसमें design अगर की जाए तो वह जपताल जैसा समझो लोगा एक जस फार यह understanding 12 line और 12 angle वाला जो shape बनेगा उसको एक तर नहीं होगी तो यह जो shape होगा उसके अंदर उस तो वही मात्रा का जो timing जाता है बारा मात्री का जो timing जाता है उसके जो parts होते हैं यह जपताल के 10 मात्रा 4 parts है रुपक के 7 मात्रा 3 parts है ऐसे एकताल के 12 मात्रा और 6 parts है तो सबसे पहरे ताल का division समझ में आना चाहिए मात्रा और division अभी एक point पे आते हैं कि त्रिताल सबको मालूम है तीन ताल उसको तीन ताल कहते हैं तीन ताल इसलिए कहते हैं कि उसमें तीन ताल ही होती है यह से I am talking about तीन ताल now though we are going to discuss एक ताल the sounds of एक ताल today but for your understanding I want you to understand that the word the term is also very important कि तीन ताल मतब क्या है कि तीन तालिय है उसमें एक पाच और तेरा यह तीन जगह पे तालिय है कि एक पही कितंबर without any exception, any composition वादन में हो, गायत में हो, नर्तन में हो वो समाप्त होगा सम पर, सम मतब पहली मात्रा पर ही, no exception तो है तो जासे तीन ताल में तीन तालिय है इसलिए उसको तीन ताल कहते हैं ऐसे एक ताल में एक ताली नहीं है। एक ताल में कितने दर्ली है किणों एक दो-तीन तो इसमें चार ताली है तो इसको एक ताल क्यों कहते हैं। यह नॉर्मली कृष्टिन्स में लोगों से मेरे स्टूडेंट से यह मुझे पुछते हैं लोग के ऐसा क्यों होता है। तो इसको मौलूम नहीं उसके लिए मुझे रहा है कि इसका बसीक ताल है चवताल जो पखावच का ताल है। उसके भी सेम डिविजिन, 12 मात्रा 2 दों का एक पारत ऐसे 6 डिविजिन, जिसे एक दो तीन चाल, पाचि के साथा, आद नाद गया वर। जैसे एक ताल है ऐसे ही है, उसके बोलें धादिन्ता, इक्त धादिन्ता, इक्त तक गडडि गन्ता, यह हो चोटाल, अभी चोटाल पक पखावज बजाने के लिए बहुत कठिन साधना करनी पड़ती है, पखावज को ट्यून करना बड़ा इंपॉर्टन है, उसकी बात को भी करेंगे, तो पखावज के जो चवताल बजाया जाता है, वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, सब लोग नहीं बजा सकते हैं, पखावज के दोनों ऐसे साइड में बजाता है, तो तबला पे जो टाल बजाया जाता है, वो पखावज के ही मोट सब ताल, made easy, in a way, made easy, तो ये चौताल का एक ताल बन गया है, अभी जब एक ताल जिसने किसी ने इजात किया होगा, जिसकिसने इसको इंवेंट किया होगा उननों ये ही सुचा कि इस चौताल तो बड़ा अच्छा दाल है, दा दा दिंता, खिट दा दिंता, तिते पते का दिया है, लेकिन बजाने में बुलने में मुश्किल है, तो क्योंनों इसको easy किया है, तो उसने easy कर दिया, और वो सीधे कर दी, दिन, धिन, धिन, धागे, त तिते वकित, तुन, न, कत, अधा, धागे, तिते वकित, दी, न, दी, चौताल की एक पॉर्टिकुलर टेम्पो होता है, लेकिन एकताल बहुत slow, medium, fast, और बहुत fast, कोई भी speed में, कोई भी tempo में एकताल की रचना होगी है, दिन, दिन, धागे, दिन, धागे, दिन, धागे, दिन, धागे, तक तुन, ऐसा उसको shortcut उसको shortcut ले आदे, दिन, धागे, तिर किते के जगए तक कर देए, तो इसको एकताल क्यों बहुते है, इसके तो चारताली है, जब किसी ने उसको invent किया, तो वो सोच रहते इसको नाम किया दिया, जो उसको नाम नहीं आ रहा था, कि क्य क्या नाम गया है, जो चारताल है, उसको एकताल है, तो उसको एकताल है कि किसी ने उसको एकताल समझ लिया, उसको एकताल समझ लिया, उसको एकताल समझ लिया, उसको ताली से कोई सम्मन नहीं, उसको चारताली है, जो चारताल के भी चारताली है, एकताल को एकताल, इसलिए वदे किक्सी ने जिस ने बनाया उस ने कुछ ऊसको नाम नहीं दिया तो यह भी حकतम है यह भी एक ताल है, जिस अलसो अताल हो घ्रान हो घ्रा तो अहीं हम लोग एक ताल के गानों की बात करते हैं Pixel 2 में हम ने स्चुने हैं हाईली प्योर क्रसिकल को गाने हैं पहला है जो जैजेवन्ती राग प्राधारी थे राग जैजेवन्ती इस तरसी आता है ने ता जाय ने तबेश में देगा मपगा मरे रसा कोमद गंदार का पहुती का प्यूस दर्श्मी यह एक वर्जन है या तो यह पेसिक वर्जन है यह में पॉपिलर वर्जन है और राग जैजेवन्ती इसको सोर्थ अंग का जैजेवन्ती कहते है मलब सोर्थ इस लाइक देश राग देश जो है यह देश है ऐसे ही सोर्थ जैता है सोर्थ ऐसा है यह सोर्थ और शोर्थ है और शोर्थ राग आज तक किसी ने मेने दू नी सुना है सिर्थ बुद्र किताब में है कि भाई यह सोगट है लेकिन देश बेड़े बने देश में है तो आप चाने उसमें तो एक वर्जन है जो बशुन या जो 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 पॉपलर वर्जन हो सोउगट अंगर है लेकिन एक वर्जन है बागेश्रि अंगर जय ही liability जिसमें ग्रावर को इस तरसे अन्टर जाता है उसमें धारीयर राही आता है धारीयद पेनरे ये सोउगट अंगर का है यह बागेश्य अंग का जय योद्धी है तो यह जो गीत हमने चुना है मन मोहना बड़े जूठ है यह एकताल पर निवद्ध है और यह बागेश्य अंग का जय योद्धी है अभी कोई भी कमपोनिशन बंदिश जब हम समझने की बोशिश करते हैं समझते हैं तो उसको ताल के अंगर से अगर समझना है तो तो उसको कुण सा ताल में है यह समझने की लिए मालूम करने की लिए सबसे पेले सम्मझ पहली मात्रा जो है वह मालूम करना बहुत जरूए है वह जिसमें जोर आता है वह पहली मात्रा यह से कि मनमोहना के यह यह पहली मात्रा फिर उसका टेमपो मतलब उसकी लाइव मनमोहनarm hmoga нуна pyete कि ये लआ सिए 1 2 3 4 मनमोह 1 2 3 4 हसन तो मनमोहnorm गया जो शूर्वा दे इसमें कॉनसे नंबर आते मतमें मात्रा पर शुरू है ये questions दे मनमोह म fits पेलनी हिखो कॉनसे मात्रा ने हिखा है जह다 मारूम हो भुझा जो फ्सक्किर मात्रा है यह एक बास है यह वह बड़ी फिश्का टेंपो 1 2 3 4 अगर तुम गिंतें जो ना बड़े जूटेंप 1 2 3 4 5 6 7 8 नौ पे मनन नौधस मोह ज्यारवा एक इस तवसे तार समझना चीए विश्का मेंटेंट करना चीए मेरे इसको टेंपो रखता है उसको प्रैक उसके साथ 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 जाना पिठते है अगर हम लोग बजा रहे हैं तो तबला वे विश्का था है तो他是 है जो कि साथ आकंड़ि WRAY भी किसे AH जीर तैंद नीगान क isn't है Kash Smuts कमल गंदा का specific któ bicycles है राग में कमल गंदान का खास यूज पर निदी निदाबी है ध्राग का जो शक्रम को अंनुज व्हूंते तोड़ा ऐडीया है अब गा vibration में किस तवसे ताल को समझना चाहिए कि पहले सम उसका टेम को उसके साथ-साथ गिंते-गिंते कहां पी शुगा तो ही वो मात्रा को लोकेट करना है तो अभी हम दूसरा अपना जो गीत हम नहीं चुना है आपके लिए वो आपकी सामने ले आते हैं एक ताल का ही है आप और यह है टाइटल ट्रैक षटनल इसको टाइटल ट्रैक बने है टाइटल म्यूजिक फ्हेलीं थीति वे घृटल मूजिक और लीशल ऐघर फैबस इंमर्टाल मूजिक बने हैसानीड कि जो ताल जलते हैं उसंमे ही एक आ गजिरा ए पीछ रहा है अधी इस पूरिया धनाश्री आपको अधावित है पूरिया धनाश्री नौषयाद सापका सिंगी थेच्ट में बड़ा यह क्लासिकल बंडिशे इसको फिलमी काना जैसे लटे का भी इसके किस गाज बंडिश तोली जय जय का रों अभी तुर्द फूरिया धनाश्री की इस तरह से राग चलता है राग का चलता है आपे जो था तरह से कर साथ आता है यह क्षिश्व स्व् म ट There SM आता सिय्म मुझनन पुका रहां बहें रहां यह हैं इस तो से आप जाता है इस तो से आप जाता है यह डिल रख मैं जाता है इस यह का ओ क्वाना थे ढाले सिर्षा ले बाले सिर्षांगा पुझाइब करें तुग्स intéressant कि अमें भादे टूग्से बाले सिर्षाना उला जाका पाले सिर्षा अरियने किता है मेर दे डंवार जाथ मुल düşünते गना जाम, काम काम काऊ रिमन scope कि अपल enrichedgl ये जो सो ऎपल येदा T懶 संततीakt said कि आप ये एके ई wel parties ये खरी कम बड़ों से मृत काऊआ एक काम infants — सुष्मिते हल्स तो यह मालूम पढ़ा है कि राग की अलग बात है तो नीशा जैदिये नौजज़ ग्यावा एक जैदिये माज़ इतना मुक्ड़ा इसका माज़ दर्यावा एक तो यह बात को गौर करना चलिए अपने को कौन से मात्रा से शुरू है एक यह टिमपो में फिर्ट गणर गिंते जाओ जहां पर शुरू रघता रहें एक अगर नहीं समझ आये तो यह कोई गुरू या कोई आपका जान करूं से बात वह समलगा हो सकता है कि मैं जो बोलौ बर्स टैप में समझ मी नहीं है तो दुसरे बार, तिसरे बार, चोथे बार सुनो, if not कुछ कम्मिनिकेशन करो, I can explain you also. अभी और एक बड़ा इंपॉर्डन गाना है अपने यही ताल में, एक ताल में, जो जुगर्बंदी है, मन्नाडे सहाप और भारत रतन पंडित भीमसेंज भीमसेंज बसंद बहार मुवी थी, इसमें यह बसंद बहार, राग तर आधारी थी, बसंद बहार राग की बंदिश है, यह नोट आधारी थी, यह मैं आपकी सामने थोड़ा इसका ग्लिम्स पेश करता हूं, और यह एक ता अभी अभी जो पुर्या दनाशी सुनापने उसमें बसंद में थोड़े बहुत शिमिलाइटी थे, मार्गा मार्गे नावा, शिद्ध मध्यम बसंद में प्रमेनट है, यह बहुत है, मापनी पुर्ग, मापनी उसमे, यह न पार मदनी ता, यह न बहुत है, और और आधा, यह न बसंद में है शुद्ध गंधर, बहाल में कुमल गंधर, बसंद में, आपको बात समझ में आए उतनी समझ लो बाकिये की फिल कभी अगर आप इसके सड़ी करोगे तो ज़र मालूम पड़ेगी लेकिन इतना मालूम करो कि यह राग में बसंद बहार में सभी के सभी बारा स्वराते हैं दोनो इशव दोन भैवर दोनो गंधा सबकू जाता है तीगव मद्यम शुद्ध मद्यम अल पेलोंड़्स के ये गा मा मा अगा ये ललित का अंग बसंद में पाया लता है कि अगा ये ललित का ये ललित कमको बसंद बहार में मापा ये लगगर पुमल मा इननी कियंत के गुलाब जूहीं कंपक बनु पूले सानित अपमर गमार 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 निजाए सानित अपमर गमारि समक्तारर गमार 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 इसको शुबहाथ है एक पे दिन दागे जगर तुन ना कता दागर देन शानी गर बड़ परमाल गर यह अभी सितार के हिसाफ से अगर बागा के बागा स्वव तो बाला पढ़े तो है दी तो अपने को सोचना पढ़ता है कि मैंने शुद्द देवा लखू के पुमल लखू कि अपने को सोचना चाहिए उसके लिए बजा बजा के उसके देख लेना से ही कौई सा सुटिबल जाता है तो इसकी शुरूरत है फुर्द सा कुमल्ध जो पढ़ता तो है नहीं यहां से कुमल्ध क्या है कुमल्ध सा कुमल्ध कुम CGI कुम पढ़ताय कुम जो बजा देख लेकू प्रिव सा कुमि कुम जो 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 कrás कि कुम जो जो वो जो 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 अपहर आया कि यह यह पर्दे में कोमल है लेकि नम्दी को शुद्धा लेना है कि दोनों का शुद्धा है कि शुद्धा नहीं कोमल दब कि यह विशे कोई 25 मिनल पे समझाने वदा विशे है नहीं यह सब्जेक्ट इसको बहुत स्टड़ी करने की ज़र्द होती है समझने के लिए भी समझाने के लिए भी मैंने मेरे दरफ से जितना हो ना इतनी कम समय में आप लोगों सम्झाने की कोशिश की है आप जितना समझो उसके आगे अगर समझना चाहो तो कोई गाइड़स किसी का गुरू senior कोई हो उससे ले सकते हो या तो कोई जरिये से मेरा जो contact number है उसमें भी आप contact कर सकते हो I can sort it out however I can so I am sure I have given you the best of mind regarding iktaal and the film music and the laags also so please practice and dil laga ke man laga ke music suno music seekho and enjoy music enjoy life thank you God bless you झाल